हेलो एबरिवन टूड़े भी विल सॉल फ्रम कोर्शन नमबर 21 अब एक्ससाइज 16A क्लास 10 आरेस अग्वाल में इससे पहले आमने जितनी वीडियो नाई है उन सब वीडियो का लिंक आपको नीचे डिसकर्सर बॉक्स में देती आए अगर से पहले आप किसी कोर्शन डाउट हो तो आप नीचे डिसकर्समें जाकर उस वीडियो के लिंक को क्लिक करक्या वो वीडियो देख सकते हैं टॉपिक आपका एरिया अप सर्किल सैप्टर एंड सैग्में आरेस अग्वाल बॉक्स में इस नाम से है यो कि क्या होगय है इस नोमट्ट इडिक है चलिए करते है करना है find the area of a quadrant of a circle whose circumference is 88 cm कैसे होगा बताते हैं क्वाइट क्या होता है quadrant प्ट रखें का बन अपन फोर्थ पार्ट को quadrant करते हैं तो circle का area का बन फोर्थ कर दें तो area of quadrant निकलाएगा हमें चाहिए उसकी radius radius के लिए हमें circumference of circle के रखा है तो वह लिख लेते हैं circumference of circle कितना देखा था 88 cm circumference of circle of formula मैं पता है क्या होता है 2 into pi r pi की value pi की given तो नहीं इस question में given है question 21 में given नहीं तो 22 अपन से भी लागा है नहीं into r is equal 88 इससे क्या होगा radius r निकलाएगी circle की क्या हो जाएगा 88 into 7 cross multiple upon 2 into 22 2 बंजा 2 2 4 जा 22 बंजा 22 बंजा 22 जा 7 जा 14 तो radius आगी 48 यानि की radius of circle होगी 14 cm तो quadrant का area निकाल सकता है वार हम से तो area of quadrant क्या होगा 1 by 4 area of circle यानि की 1 by 4 pi r square pi की value 22 upon 7 और आमना भी निकाली 14 इसका square यान की 14 into 14 7 से cancel होगा 7 बंजा 7 7 2 जा 14 2 बंजा 2 2 जा 2 से यह 7 बार और 7 का 22 मुल्टिप्ल कर दो 154 आ गया question 22 है इस type का सवाल अक्सर मैंने देखा आता है exam में अगर आपके exam हूँ हो हाल फिलान में और आपके slivers में जाला chapter है तो मान लिए सवाल इस type का आ सकता है ना easy भी है और important है कई वार आ चुका है बोट तक में आ चुका है ना चली करते है a rope by which a cow is threat is increased from 16 meter to 23 meter एक गाह है रसी से बंदी हुई है ना उसकी अगर नंबर हैं बढ़ा दें रसी की रोप की 16 meter से 23 meter कर दें how much additional ground does it have now to graze तो कितना extra cover कर लेगी ग्रेज कर लेगी चारा चर लेगी मतलब यह है ना कैसे होगा समझाते है अब कोशनल का मतलब समझ लिजी आप देखो काव यहां मत देख पानलू ठीक है ना अब पहले रोप थी कितनी लंग थी 16 meter तो 16 meter के काव यहां से खुंडा है इस सोले मीटर लंबी आप रोप है इसके गले में गरदन बदी है तो काव क्या है यहां तक जा सकती है यहां तक जा सकती है तो यानि कि maximum कितना distance जा सकती है इस point से fix point से 16 meter और पाता है circle क्या होता है circle होता है fix point से equal distance पर जितनी भी point हो उन सब का collection तो यह अगर maximum लेगी तो यह circle बनाएगी और maximum क्या होगा इतना इतना अंदर सब करी लेगी तो इस circle के area के equal वो graze कर लेगी यानि कि जितनी भी घास उसको चरनी है कितना area होगा maximum पहले जब इसकी length कितनी है 16 meter फेगर रहने जिरू होती है समझाने करता रहा हूँ ठीक है अब कराए 16 तो यह तो सब घास उसने चल ली अब 16 meter की वजाए उस rope की length को increase कर दिया और increase करके कर दिया 23 तो 16 meter अब 7 meter और increase होगी है न तो यानि कि अब कहा तो आ सकती है यह 7 meter और increase होगी टोटल यह कितनी है यहां से यहां तब कह रहा है rope की length कर दिया 23 तो अब क्या होगा फिर एक circle बनेगा ठीक है न जिसकी radius क्या होगी 23 meter तो एडिस में कितना ग्रेज कर लिया यह भारवाले circle का area यह तो एडिस में ग्रेज हो गया तो यह ही निकाना है और इस तरह की figure क्या थे circular ring काई वार सवाल पता चुके वा इसका area को था outer circle के area में से inner circle का area सब्टट करने इनर की Additional ground-greyze भाई काउ से लखलो हाँ हाँ चोड़ी शोड़ी देंग्रेज तो आने चाहिए Additional थोड़ी साइज भी लिगरी चलो यह लिग दे रहा है यह अब additional ग्राउंड ग्रेज़ बाई का ग्रेज़ बाई का यह होता है सर्कुलर रिंग का पाई आर स्क्वाईर माइनस आर स्क्वाईर जानतो कैपिटल आर क्या आउटर रिडिस वो क्या दिर कि हमें 23 पाई की वेलू तो गिविन है नहीं इसमें तो पाई की वेलू लिख रहे हैं 22 अब इसको जरूर नहीं कि आप 23 का स्क्वाइर लिखें और 16 का स्क्वाइर लेकिन हमें एक आइडेंट्री मालूम है अब मल्टिपिल कर दे तो 39 टूजा 78 78 और आजाएगा 8, 8, 7, 15, 858 मीटर स्क्वाइर तो एडिशनल ग्राउंड ग्रेज बाई काउ कितना हो गया 23 है आपका सेम ऊपर की तरह सवाल पढ़ते हैं पहले क्या है अब इस हर्स को काम बाना गया है एक कौने से बाना गया है वह काउ का थी कईवी थी बीच में बेंगी है यहां रेक्टेंगल पार्क दे रखा है उसके कौने से बाना गया है और रूप की लेंद्ध है 21 बीटर तो on how much area can it graze how much area is left ungraze कितना उसने graze कर लिया और कितना उसने गहास नहीं चरी उसका एरिया निकालना है सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें से अच्छे से कर लेना एक कौर्शन आपको 100% मिलेगा आपके एकजम में अगर आपके एकजम में यह सलिवस में है चली करते हैं कौर्शन में 23 तो कौर्शन क्या है एक रेक्टेंगुलर फिल्ड है जिसकी लेंग एंड बित रखी है 70 मीटर वाई 52 मीटर मालों यहां होर्स इस कौर्णर से बना हुआ है और जिस थ्रेट से बना हुआ है उसकी लेंद रखी है 21 मीटर अब यह खौर्स एक देख कहां चड़ सकता है यहां तक चड़ सकता है कहने का मतलब यह इस तरह से आर को ना लेगा और इतने ही फिल्ड है तो उसके भाहर जा सकता है लेकिन खासफास है नहीं या मालों बांडरी है तो इतने ही एरिया चलेगा इस तरह का जो फिकर बनती है वो क्या कक्या है चक्टर तो क्या है लेकिन है इस क्या है क्या है इसकी खौर्ड सेक्टेश और इसकी słu रेडियस है यह figure क्या होगी quadrant तो जो horse है कितना area cover करेगा एक quadrant की area के पर आप जिसकी radius क्या होगी 21 meter पस कितनी सी बात फिर पूछा अन ग्रेज तो अन इतना तो इतना तो इसने घास चर ली अब बच्ची कितनी अन ग्रेज इसके भारवाली कैसे निकलेगी area of rectangle minus area of quadrant clear तो बस ए लिख लें त पाइ की वैलू 22 अपन 7 आर स्कार रेडियस कितनी है कितनी है 21 meter तो 21 into 21 के लिए 7 अच्छह काम कर सकते थे निकर एसी होगा 7 मुझे 7 गांगें, 7, 3, 21, 2, 2 जा, 2 से यह 11 बार कैंसल, कितना हुआ यह, 5.5 तो यह हो गया, 2 से 11 मेंने कैंसल करते हैं, 5.5 आ गया, और यह हो किया, 3 का मल्टिपल करा, 63 यह आ गया, अगर उनका मल्टिपल करके बताते हैं, कितना है गा, 5, 3 जा 15, 15, कैरी 1, 56, 31, 31, तो 5, 1, 3, एक बार होड़ाएगा, 55, तो 5, 6, 4, 3, एक प्लिस का डेसिमन, तो यह हो गया, 346.5 मीटर स्कॉर, क्लियर, एक पार्ट का अंसर आ गया, पहले इसी का अंसर चेक कर लिखें, यह हमना कैलिमेसन सही करी है, अगर यह गलत बाद का बाद गलत हो इसे जो उसने घास चल लिए उसको टा दे, तो area of rectangle minus area of graze, तो लिखो, area of ungraze field, area of ungraze, how much area is left ungraze, area of four ungraze field, क्या होगा वो, चलो मैं लिख देता हूँ, area of rectangle, मैंसे, जो हमने घास चल लिए उसको टा दे, minus area of graze, area of rectangle, हमें पता है क्यों होता है, l into b, length कितनी है, 70, बिद कितनी है, 52, तो यह हो गया, 70 into 52, और यह हम निकाल चुकिए, graze का area, 346.5, और यह आगे तो square meter आएगा, area का unity square होती है, multiple करें क्या होगा, 0 तर रहे गई, 72, 14, carry 1, 75, 35, 136, minus 346.5 square meter, subtract करना तो जनते है, point का 0, borrow लेंगे 10, अगर आपको किसी को भी mistake, थोड़ी सी टाउट हो, तो बिल्कुल बच्चों की तरह सब्च्च करने न, खास तो और girls mistake कर देती है, हम copy check करते है, board की देखते है, छोटी-छोटी mistake हो जाती है, तो बिल्कुल ऐसी लिख लिए, आपको को 3,293.5, 3,293.5, 0 आग लाओ, ना लाओ, आपकी मर्जी है, square meter, तो यह हो गया area of ungraze field, तो जितनी भी square में, sorry, rectangle field में घास थी, उसका कितना area force के दारा graze हुआ, 346.5, और कितना left रह गया graze के लिए, बागया, 3,293.5, चलिक करते हैं, next question number 24, 24 है, a horse is threat to one corner of a field, which is in the shape of an equiliter triangle, अभी उपर था, अपर rectangle था, अब यहाँ, equiliter triangle है, एक corner से बदम, वह उपर यहीं सवाल है, पस शेप चिंज होगी, अब क्या equiliter triangle है, और sides जरकिया है, off sides 12 meter, okay, if the length of the rope is 7 meter, तो same उपर की तरह है, 7 meter की length है, तो find the area of field, which the horse cannot graze, जो अपने second part ने कर था, यानि की remaining part ने करना graze के लावा, तो कैसे निकलेगा, देखो, अब क्या करा है, answer correct to two place of decimal, to three की वेलिदिया रखी है, जो उपर rectangle हो, या square हो, तो उसमें क्या बनता था, quadrant, या quadrant की जगए sector बनेगा, एंगिल क्या होगा, 60 degree क्यों, इकुलेटर triangle का, इच एंगिल होता है, 60 degree, और r की जगए, जो radius होगी, वो कितने होई, thread की length के बढ़ावा, वो है, termit है, तो हम पहले क्यार निकालेंगे, या तो आप area of rectangle, sorry, area of equality triangle कर लो, फिर area of sector, या area grace by horse, कुछ बिल्कुल को sector होनेगा, फिर equality triangle में से area of grace निकाल देंगे, तो कौन सा जगा, वो है जगा, area of field which the horse cannot grace, root 3 की जगए, यहाँ लगाएंगे, 1.732, चलिए करते हैं से भी, तो question number 24 की figure में यहाँ बना देता हूँ सामने, क्या अंतर है, अब हमाँ पास rectangle की वजाए, एक equator triangle है, बाकी से में, एक corner से horse को हमने बांद रखा है, और जो rope है, उसकी length, बताता हूँ क्या, यह 12 meter दे रखी है, एक equator triangle की, और जो, rope थी, उसकी length दे रखी है, 7 meter, तो यह 7 meter लंबी है, तो क्या होगा, यहाँ तक जाएगा, यहाँ तक जाएगा, तो यह क्या होगा, अब एक sector बन गया, और यह angle कितना होगा, एक equator triangle का, इच angle होता है, 60 degree, और sector की radius कितनी है, जो length है, रोप की, जो की हमें दे रखी है, 7 meter, clear, तो सबसे पहले है, यहाँ दो, डाल दूँ, question number काउन सा है, question number यह 24, 24, तो पहले तो आप area of equator triangle काल लो, area of an equator triangle, सब जानते हैं, फिर मैं लिखता हूँ, root 3 by 4, side square, root 3 की value है, हमें given, 1.732, upon 4, side square, sides कितनी दर की है, 12, 12 into 12, 4 से यह 3 वार cancel, 1.732 into 12, 3 होते हैं, 36, मैं बीटे post करके, multiple करके, बताता हूँ, कितना आया यह है न, तो यह मैंने multiple कर लिया, और यह आ गया, 62.352 meter square, यह तो इस पूरे field का हो गया, अब graze वाले इरे निकलने है, वो है, sector का, तो area graze by horse, area graze by horse, sector का angle कितना न थीटा, वो होता है, 60 डिगरी, तो आया यह फॉर्मला क्यों होता है, theta upon 360 pi r square, pi k value, 22 upon 7, r square radius कितनी है, length कितनी दे रखी है इसकी, 7 meter, तो r square रहन की, 7 into 70, 0 से 0, 6 से यह 6 बार cancel, 7 बन जा, 7 बन जा, 2, 3 जा, 2 से यह 11 बार cancel, तो यह आ गया, 77 upon 3, ओके, तो 3 का divide कर दियते हैं, बताते हैं क्या आते हैं, तो यह आ गया, 25.6666, इसने रिदिया, क्योंकि हमें 2 पहले, तो 3 प्लेस लेगी, है न, 3 प्लेस कर दिया, 7 हो जाएगा, तो अब क्या है, area of triangle इतना, graze करा गया, horse के दुवार इतना, तो ungraze कर रहेगा, इसमें से, इसको minus कर दें, बसे 3 सी बात है, तो लिखो, area of ungrazed field, field क्या था है, horse start by the corner of the shape of an equilator triangle field है, क्या होगा, area कितना है था, equilator triangle 62.352 minus 25.3 प्लेस से 3 तक इतना, जितना पूछा, 2 प्लेस तक पूछा है, तो एक प्लेस जादा देंगाना चाहिए, तो कितना होगा यह, यह हो गया, 12 में से 6 गया 6, यहां रहा गया 4, 14 में से 6 गया 8, यहां रहा गया 2, बॉरो लेंगे 12 में से 6 गया 6, डेसिमल का डेसिमल फिर बॉरो लेंगे, 11 में से 5 गया 6, यहां रहा गया 5, 5 में से 2 गया इतने मीटर स्कार, 36.686, कितने डेसिमल फिर 3, आंसर लिखना है में 2 तक, तो थर्ड प्लेस का देखिंगा, अगर यह 4 से बढ़ा, यह दूसरे सब्दों 5 और 5 से बढ़ा, तो एक इंक्रीज हो जाता है, तो इसे अटा दो, यहां एक इंक्रीज कर दो, ते कितना हो गया, 36.69 स्क Question 25 है, 4 cows are threaded at the 4 corners, यह अच्छा सवाल आया, और फिस्क्वाइर फिल्ड, इसके चारों कौर्ने में एक एक काय को हमने बंग दिया, और इस्क्वाइर फिल्ड की स्याट देर के 50 मीटर, Such that each can graze the maximum unshare area, जित सारों गया, जाद से जादा कितना ग्रेज कर सकती है, वो इसे निकालना है, लेकिन share न कर रहा है, यानि कि एक दूसरे का फिल्ड को या एरिया को खाए नहीं, चरे नहीं है न, वो ताना है, वाट एरिया विल्ड लेफ्ट अंग्रेज, तो अंग्रेज का तो निकाल लेंगे, चारों गया द्वार जितना भी, एरिया ग्रेज कराया है, उसको किसमे से माइनस करेंगे, एरिया उप स्क्वाए 40 मीटर दे रखाया है, पाई की वैलू हमें यहाँ पर 3.14 यूज करने ह गाई कैसे होगा अच्छा कोशन है करते हैं इसको, तो पेले तो आप फिगर से कोशन को समझे लो कोशन है क्या, अगे कोशन में दि में दो रखाय एक स्कॉरर फिल्ड है हमाई पास, जिसकी सैड्स 50 मीटर है, मंनों यह स्कॉरर फिल्ड है, इसकी हमें सैड्स दि यह 50 मेटर, इसको इसको आपको पता ही अच्छे से, चारो कौने पर, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी, चार गाय बांदी, और इस तरीके से बांदी, कि अगर ग्रेज करें, तो एक दूसरी का एरिया में न जाए, तो देखो अगर इसकी लेंद क्या है, कहने का मतलब, यहां भी और यहां भी आया है, कहने का मतलब याली काव, इतना एरिया ग्रेज करेंगी, मिट11 ay मिलेएतना पर ग्रेज करेंगी, ये टच होंगे है न और ये काओ याला एरिया और ये काओ इतना ये तो पूछा है unsaded, ungrazed तो क्यों हो बीच वाला कैसे निकलेगा area of square में से इन चारों का ये निकलने इसकी radius क्या होगी वस ये पता होना अच्छी हमने क्या निकला radius कितनी होगी sides का half यानिकि 25 meter radius होगी in each sector की और ये sector क्या है क्या होगी क्योंकि square rectangle वो कहलाते है quadrant क्योंकि 90 degree angle बना है ये 25 होगी 25 के लिए इसमें खाली ungrazed का पूछा है ungrazed का हो सकता ग्रेश का भी पूछ लेता ग्रेश का पूछे या ना पूछे अगर ungrazed का पूछे तो ग्रेश का तो में निकालना ही पड़ेगा क्यों area of square में से area of grace निकालना पड़ेगा ठीक है तो मैं पहले डारेक्ट में लिए सकते में अलालक निकालता हूँ पहले देता हूँ area grace by each cow हर गाय कितना एरिया क्या होगा बन वाइफोर पाई आर स्कॉर पाई की वैलुस है तो देव इंतिरास में हाँ पाई की वैलु हमें दे रखी है 3.1 पूछे कितनी होगी जो भी साइट से या 50 हो सकता है कोर्शन में अला जाए तो उसका हाफ कर दोगे तो 50 का हाफ 25 25 इंटू 25 इंटू 25 कुछ ग 25 जा 27 जा तो यह आ गया 21.57 इंटू 25 इंटू 25 इंटू 25 होता है 625 अपॉन 2 के लिए है तो 1.57 इंटू 2 का डिवाइट कर दूं 2 3 जा 6 2 जा 2 2 जा 4 अब इसका मल्टिपिल करके बताता हूं कितना है बलकि बात तो मैं भूली गया है इच का होगा तो चार का होगा था तो च प्रकी जाता है चलो यह तो एरिया ग्रेजवाई इच का हुआ मल्टिपिल करके बताये दे तो इससावाल मों पूछ ले तो यह आ गया मैंने मल्टिपिल कर लिया 490.620,625 इक गया इतनी कुल कितनी का होगा है वह पास चार लेकिन दिखान दिखना अगर एक्जाम में यह सवाल आता है तो स्कॉप को मल्टिप्ल करने जी रहोती है इसा एसी रहा न देना फोर कव और मुल्टिप्ल कर दो टोटल एरिया ग्रेस वाई 4 पर काव जो जागा तो टू से टू कर जागा टू से 625 में मुल्टिप्ल करोगे तो कितना हुगा 1350 बार 1250 अज़ागा है ना फ फोर से मल्टिपिल कर देंगे फोर इंटू 490.625 अब यहां यह फायदा है कि फोर की टेबिल तो आप लोगों को आती है है ना आती है तो फोर से मल्टिपिल कर दो फोर फाइब जा 20 कैरी टू फोर टू जा एट और टू टैन का जिरो कैरी वन फोर शिक्जा 24 और 25 का फाइब और जी टू है तो 25 है जाएगा फोर नांजा 36 कैरी कितना हुआ थ्री फोर फोर जा 16 और 3 नांटी वन टू थ्री ठीजिस के बार डेसिमल तो 1,962.5 मीटर स्कॉर ए या अब अन-ग्रेजzd पूछा है तो अन-ग्रेज़ कैसे नकालेंगे फुर द्बार दीखेंलो उन ग्रेज़ कुन सा है मैं यह सिटें कए रहा हूं याला यह कैसे निकलेगा टोल एरा मैं से इन चारोंग का ऐरिया फाइंट कर दें यानिकि एरिया ओप स्कॉयर माइनस area of grazed by four cow यह थाण तो area of ungrazed field area of square minus area of grazed total place यह थाण अबर यह थाण अब अना एरिया ग्रेज्ट वाई 4 खाऊ एक के नहीं फूर्ट दा रहा एरिया उसकर को था साइट इंटू साइट तो 50 इंटू 50 साइट 50 दे रखिया है यहां निकाल चूके सब्सक्राइट कर दें इसमें मिस्टेक मत कर दिना वरना वही मैं से पहला थाया बिल्कुल सुद्य देशी बच्चों की तरह लिख लो कितना सब्सक्राइट रहा है इसमें अन्टिन गया तो 5 भी तो चींगे 5 ओके कितना हो गए यह 537.5 मीटर स्कॉर तो एरिया ऑफ अन्ग्रेज रहा गया हमारे पास 537.5 अगा पूचा हो था कि चारा काउं दौरा कितना एरिया तो यह यह पुश्ता इच काउ तो यहने कि एक काउं कितना ग्रेज कर दि इसमें इस 4 से मल्टिप्ल कर दिया तो 4 को निकला है इसको मैंस कर दिया तो एरिया अन्ग्रेज निकला है ओके चलिक करते हैं नैस्ट कुर्शन नमबर 26 कुर्शन 26 आपका इन दा गिबिन फिगर ओ पी क्यू आर इस आर रोंबस हमें एक रोंबस दे रखा है कौन-कौन सा कैसे को इसके तीन बर रखाए हमें दियां थर्टीटी टू रूदे लखा हैं 32 रूमबस का एरिया दे रखा यह मैं 32 रूद3 संटीविटर find the radius of the circle तो हमें circle की radius find करनी है कितनी हो की, कैसे होगा समझाते है आपको तो देखिए, मैंने एक figure भूना भी रहा अब यहाँ जारा ध्यान से देखो O P equal to क्या है O R equal to क्या है O Q O P O की O R क्यो है क्योंकि यह circle की radius है radius की प्रोड़क्रम तो रेडियाई radius of our circle और तो कौन कोज़े sides equal होई यह sides O P equal to इसके equal है और Rombus में क्या होता है Rombus की चारों sides equal होती है तो यह भी equal हुई यह भी equal हुई और यह radius है यानि कि सारी की सारी sides जो हमें दिखाई जारी है Rombus की इसके equal होई इसके radius के equal है ठीक है ना अब Rombus के area को हम दो तरीके से निकाल सकते हैं या थ मैं waste मालूँ waste into height निकाल सकते हो दूसरा 1 by 2 product of diagonals diagonals में मालूँ नहीं है तीसरा करी कहा है समझो बैसरा करी करना हूँ इसे हम diagonals के निकाल सकते हैं ऐसा नहीं कि diagonals निकाल सकते निकालके दो भी कर सकते हैं लेकिन जरुबत नहीं है एक दूसरे में सवाल कर देंगें कैसे देखो ऊपर ये ट्राइंगल मैंने सेड़ेट कर दें दिखाई दे रहा है चलो सिर्ट तुला डार कर दूँ एरा फेफ़ेगर है यह कैसा ट्राइंगल है एकुलेटर क्यों हो यह यह रिडियास और यह चारो सिकलों है इसके गट रिडियस है यह तो इकुलेटर ट्राइंगल का इरिय निकलना जानते हम रूट 3y4 साइड़ेट स्के उपर का एकुलेटर और नीचे भी एकुलेटर सेम साइड्स के क्यों रोमबस की चारो सिकलों होती है जितनी आर यह है तो आरी यह होगी मैं लिख दे रहा हूं रहा है री पाइंट करने दो साइड़ेट के कर लोगी रोमबस की और यह भी आ रहे है तो बास समझ में आ गई तो एरिय आउप रोमबस क्या होगा एरिय आउप एकुलेटर ट्राइंगल ओ पी क्यू प्लस एरिय आउप इसको है हमने अब सर्केल की रेडिस मानली आ लिख लेते हैं लेट यह तो फाइंट करना है रेडियस और सर्किल वी आर सेंटी मीटर तो यह समराव किसके होगी आर के तो अब एरिय आउप रोमबस क्या है इस फिकर से एरिय आउप इकुलेटर ट्राइंगल ओ पी क्यू प ट्राइंगल ओ की वार प्लस एरिया ओफ एन इकुलेटरल एन लिखना भूली गया यह तो ट्राइंगल ओ की वार यह मिलकर होगा कितना है रोमबस का 32 रूट 3 अब यह दोनों सेम ही सेम ही तो है एक ही साट के है ठीक है ना तो इसको हम क्या ले सकते हैं टू टाइम्स ओप अब यह तो ट्राइंगल का उता है रूट 3 भाई 4 साट कितनी दे आर यह समझे है टू टाइम्स का हो गया क्योंकि इसकी भी साट आ रहा है इसकी भी साट आ रहे तो एक करने कानने सकट डबल करने पूरे का हो जाएगा तो मैंने ही अंडर रह रह दिया 2 इंटू इंटू आर इसक्वार इस 64 तो रेडियस कितने होगी अंडर रूख 64 64 का तो रटा होता सबको 8 होता है ना इसका रूट आर बरावर आ गया 8 सेंटी मीटर यही पूछा था आइंड दा रेडियस ओप सर्किल सो रेडियस ओप सर्किल इस 8 सेंटी मीटर 30 मिनट्स की करी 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 वीडियो हो गई है चलिए स्टॉप करते बनना मैं दो कोर्शनों करने के मुल है था वो मैंने स्ट वीडियो में करूँ है वीडियो काफी लंबी हो गई है तो मुझे उम्मीद है आज के सभी कोर्शन 26 तक 21 22 23 24 25 26 कोर्शन आज के अगर आपको किसी भी कोर्शन और अभी वी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें मैं इस कोर्शन को किसी अलग मैंतर से समझाने की कोशिर करूँगा अगर आप लोग पहली वर चैनल पर आए हैं तो चैनल को सस्काइब करना बूलें साथी साथ बैल आइ यू, have a nice day.